यह वो शख्सियत है जिसने बहुत ही कम उम्र में भारत का नाम बहुत उंचा किया था ब्यूडी क्वीन सुश्मिता सेन जन 19 नवंबर सन 1975 में हुआ परिवार तो बंगाली रहा पर जन हुआ हैदराबाद में इनके पिता इंडियन एर फोर्स में विंग कमांडर थे और मा एक जूल्री डिजाइनर सुश्मिता सेन की बहन का नाम नीलम और भाई का नाम राजीव सुश्मिता सेन के बढ़ाई हुई नई दिल्ली के एर फोर्स गोल्डन जूबली इंस्टिट्यूट में और फिर सेंट एंस हाई स्कूल सिकंदराबाद में इससे पहले इस सुश्मिता सेन और पढ़ाई करती इन्होंने मिस्ट उनिवर्स का खिताब ही जीत लिया था यह मात्र 19 बरस की थी जब यह फैमिना मिस इंडिया बनी सबको लग रहा था कि शायद एश्वर्डा राय यह खिताब जीतेंगी और सुश्मिता सेन उनसे थोड़ा सा आगन निकली और पढ़ाई मिस इंडिया बनी एश्वर्डा राय दूसरी पायदान पर आए और कमाल यह हुआ कि इन दोनों ने ही एक ही बरस में वो बनी थी और उसके बाद 1996 में इन्होंने शुरुआत की मतोर हेरोईन इनकी पहरी फिल्म रही दस तक जिसमें इनके साथ सहे कलाकार थे शरत कपूर और मुकुल देश 1997 में कामिल फिल्म में भी यह नजर आई थी फिल्म के नाम रच चगन दीवी नमबर वन में यह नजर आई और यह कॉमेडी फिल्म थी इसमें सल्मान खान इनके साथ थे और करिश्मा कफूर इस फिल्म के लिए इन्हें फिल्म पेर बेस्ट सपोर्टिंग एक्रस गुलजार सहाब की बेटी मेगना गुलजार की फिल्म फिल्हाल को कौन भूल सकता है के शारुखान की हिरोईन बनकर आई फिल्म मैं हूना में जिसमें मिस चांदनी का किरदार देखते ही बनता था यकीनन सुश्मिदा सेन उन अभी नेत्रियों में से रही जिन्होंने हर तरह के सिनेमा में काम करने की कोशिश की कल्पना लाजमी की चिंगारी को कौन भूल सकता है और क्राइम थ्रिलर समें अपने आप में एक बहुत बड़ा उधारन है सन 2000 में सुश्मिदा सेन ने वो फैसला लिया जिसने पूरी दुनिया को अहरान कर दिया 25 साल की उमर में इन्होंने ऐसा काम किया जो बाखे सरहानी है इन्होंने एक बच्ची को गोद लिया जिसका नाम रखा वेने हरानी इस बात के हुई कि एक लड़की जो भी शादे शुदा नहीं है वो एक बच्चे को गोद ले रही है और फिर सन 2010 में इन्होंने एक और बच्ची को गोद लिया इसका नाम अली साफ यह बात भी गोद करने लायक है जब यह अपनी पहली बेटी को गोद ले रही थी तब सभी डॉक्टर्स ने कहा था कि यह बहुत बिमार बच्ची है इसे बहुत अंटिबायोटिक्स दिये गए हैं और यह मिंटली फिट नहीं होगी इस बच्ची को आप गोद ना ले यह अडॉप्शन के लिए फिट नहीं बैठ थी पर सुश्मिता सेन ने और भी डॉक्टरों की राय ली और अपने फैसले पर यह कायम रही सुश्मिता का यह भी मानना है कि सभलता असभलता चलती रहती है पर आप किस तरह की शख्सियत है वो ज्यादा महत पर रखता है यकीनन सुश्मिता सेन नौ जवानों के लिए एक प्रेड़ ना है यो झालती रहां गवड़ प्रादय मत पर यंदो अजराग